नमस्ते बच्चों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज तीसरी कक्षा की एक बहुत सुंदर सी कहानी मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। कहानी सुनकर आपको मज़ा आने वाला है। बच्चों देखिए, यहाँ कहानी का नाम क्या है? कहानी का नाम है कंजूस। ठीक है, तो इसको सुंदर से मैंने लिखा हुआ है। आप लोग इसी तरह से अपनी पाठ्य पुस्तक से देख देख के अपनी कॉपी में उतारिएगा, लिखिएगा, है ना। तो इस तरह से लिखते लिखते आपको पढ़ना भी आ जाएगा। जिन बच्चों को पढ़ना नहीं आता ना, आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए पहले हम लोग कहानी सुन लें। कहानी में क्या है बच्चों, देखिए, एक आदमी था। अच्छा, आदमी था, तो क्या हुआ भाई आदमी के साथ? उसका नाम श्यामू था। ओ, इसका मतलब एक आदमी था, उसका नाम श्यामू था। एक दिन उसको नारियल की ज़रूरत पड़ गई। अच्छा, नारियल की ज़रूरत तो हर किसी को पड़ती है, तो नारियल की ज़रूरत पड़ी होगी उसे भी। तो क्या हुआ भाई आगे? वह नारियल लेने बाजार पहुंचा। हाँ, हम लोग भी यही करते हैं, जब नारियल की ज़रूरत होती है तो हम लोग नारियल लेने बाजार जाते हैं। अच्छा, आगे क्या हुआ बच्चों? आगे देखिए तो उसने दुकानदार से पूछा। देखिए ऊपर वाली लाइन को ध्यान से देखिए। उसने दुकानदार से पूछा, एक नारियल कितने का? ओ, मतलब पूछ रहा है कि एक नारियल का क्या दाम है। दुकानदार बोला, एक रुपए का। बच्चों, ये थोड़ी कहानी पुरानी है ना, पहले तो एक रुपया में मिलता था, अभी तो दाम ज़्यादा हो गया है, है ना। हमारे यहाँ तो तीस रुपया में मिलता है बच्चों एक नारियल। चलिए कोई बात नहीं, ये पुरानी कहानी है तो हम लोग पुरानी कहानी के हिसाब से ही इसको समझते हैं। तो दुकानदार ने क्या कहा? एक रुपए का। श्यामू बोला, एक रुपए, एक रुपए का, एक रुपए में दो दे दो ना। ओ बच्चों, इसका मतलब श्यामू जो है ना, वो तो चालाक लगता है। उसको एक रुपए में एक पसंद नहीं है, इसलिए उसने कहा कि एक रुपए में दो दे दो ना, दो माने दो पीस, दो पीस कोकोनट। ठीक है। अच्छा, तो आगे क्या हुआ? ओ, ये तो चित्र है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे श्यामू है ना, श्यामू जो है दुकान के बाहर खड़ा है, एक बच्चा भी है और दुकानदार जो है नारियल बेच रहा है।
है ना? आपने ऐसे बहुत सारे फल वालों को देखा होगा जो नारियल बेचते हैं, है ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दुकानदार बोला, आगे मिलेंगे। ओहो, मतलब वो ज़्यादा कुछ नहीं बोला, है ना? दुकानदार अच्छा आदमी होगा, नहीं तो वो शायद नाराज़ भी हो जाता कि एक रुपया में दो मिलेगा, जी नहीं मिलेगा, जाइए जाइए यहाँ से। लेकिन वो ऐसा कुछ बोला नहीं, वो बोला कि आगे मिलेंगे। वह आगे गया। कौन आगे गया? श्यामू। वहाँ एक रुपए में दो नारियल मिल रहे थे। बच्चों, ऐसा कैसे हो गया कि एक जगह एक रुपये में एक नारियल और एक जगह में दो नारियल? असल में बच्चों, जहाँ नारियल की खेती होती है ना, जहाँ बहुत सारे पेड़ होते हैं ना, वहाँ सस्ते में भी चीज़ें मिल जाती है, है ना? तो जैसे हम लोगों के गांव में क्या होता है बच्चों, यहाँ झारखंड में जैसे आम का मौसम होता है तो कच्चा आम, है ना, पाँच रुपये दस रुपये में तो एक थैला, एक टोकरी मिल जाती है, कोई नहीं पूछता है हमारे यहाँ, है ना? हम कहाँ की बात कर रहे हैं? हम पश्चिमी सिंहभूम जिले की बात कर रहे हैं, ग्रामीण क्षेत्रों की, और दूसरे जिलों में भी शायद ऐसा हो सकता है, होगा वैसा, है ना? तो चलिए आगे देखते हैं। वह आगे गया, वहाँ एक रुपये में दो नारियल मिल रहे थे। श्यामू बोला, एक रुपये के चार दे दो ना। ओ बच्चों, श्यामू जो है ना लालची व्यक्ति है और धूर्त भी है, अच्छा व्यक्ति नहीं है बच्चों, है ना? वो बोलता है कि एक रुपये, अभी देखिए उसको अभी बोला कि एक रुपये के दो दे दो, और जहाँ दो मिल रहा है तो वो कहता है कि चार दे दो। इसका मतलब बच्चों ऐसे लोगों से बचकर रहना, है ना? चलिए देखते हैं आगे क्या हुआ कहानी में। दूसरा दुकानदार बोला, आगे मिलेंगे। ओ मतलब दूसरा दुकानदार ने भी कुछ खराब नहीं कहा, अच्छा से कह दिया कि आगे मिलेंगे। वह आगे गया, मतलब मिलेंगे, एक रुपये में चार भी मिलेंगे, है ना, मिल जाएंगे। तो देखते हैं आगे क्या हुआ। तो वहाँ एक रुपये के चार नारियल मिल रहे थे। श्यामू बोला, एक रुपये के आठ दे दो ना। <laughs> एक रुपये का उसको बच्चों आठ चाहिए, मतलब एक नारियल से एक रुपये में एक नारियल मिल रहा था, तो वो वो बोला कि दो चाहिए, और जहाँ पे दो मिल रहा था तो बोलता है कि चार चाहिए। अब जहाँ चार मिल रहा है बच्चों तो वो बोलता है कि मुझे आठ चाहिए। तो बताइए तो कैसा आदमी है श्यामू। तो तीसरा दुकानदार बोला, आगे नारियल का पेड़ है, वहीं से तोड़ लो।
कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। बच्चों देखो, सच बात तो यही है कि जैसे हमारे यहाँ झारखंड में क्या होता है, हमारे ज़िले में कटहल बहुत ज़्यादा है, है ना। तो कटहल बहुत ज़्यादा है तो गांव के लोग तो ऐसे ही, यदि गांव में आप जाइएगा तो कटहल ऐसे ही दे देंगे, लेकिन जब वो बेचने के लिए लाते हैं बाजार तो इतना भारी भरकम होता है बच्चों नारियल, तो उसको ढोने का पैसा नहीं लेंगे क्या वो? और मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए उनको? मिलना चाहिए ना। तो उसी तरह से बच्चों, नारियल को पेड़ से तोड़ना एक कठिन काम होता है, उसको तोड़ने में बहुत मुश्किल होती है, बहुत ऊंचे से पेड़ पे चढ़ना पड़ता है बच्चों, है ना। तो बोला क्या कि आप चढ़ जाओ पेड़ पे और जितना नारियल तोड़ना है तोड़ लो, कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। <laughs> वाह, कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। ठीक है भाई, कुछ भी नहीं देना पड़ेगा। तो क्या हुआ भाई, देखें चढ़ता भी है कि नहीं वो। ये देखिए इशारा कर रहा है कि जाओ उधर पेड़ है और चढ़ जाना, है ना। ये चित्र है आप लोगों के लिए बनाया मैंने, है ना। चलिए आगे देखते हैं क्या हुआ। श्यामू पेड़ के पास पहुंचा। उसने पेड़ पर चढ़कर पहले कभी नारियल नहीं तोड़ा था। वह पेड़ पर चढ़ गया, खूब सारे नारियल तोड़ लिए, पर जब उतरने को सोचा तो डर लगने लगा। ओहो बच्चों, लालच कभी मत करना, लालच बुरी बला है, है ना। पेड़ के पास तो पहुंचा, पेड़ पर चढ़ा भी और नारियल जितना जरूरत नहीं था उतना भी तोड़ लिया। लेकिन बच्चों, बहुत देर तक पेड़ के ऊपर, जो जिस व्यक्ति को पेड़ के ऊपर चढ़ने की आदत नहीं होती है वो नहीं चढ़ सकता है, और चढ़ जाएगा तो उसको उतरना मुश्किल हो जाएगा बच्चों। यही हालत देखिए होने वाली है श्यामू के साथ। इतने ऊंचे पेड़ से कैसे उतरूं? बस पेड़ पर लटके लटके ही चिल्लाने लगा, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, बचाने वाले को सौ रुपया दूंगा। लो बच्चों, फंस गया ना, फंसा ना। कैसे फंसा? अभी एक रुपया में दो चाहिए था, फिर चार चाहिए था, फिर आठ चाहिए था, और फ्री में तो पूरा ही उसने लगता है कि पूरे गाछ के नारियल ही तोड़ लिए होंगे। और अब चिल्ला रहा है, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, बचाने वाले को सौ रुपया दूंगा। वाह। तभी इसके बाद इस कहानी को, तब बच्चों आगे तो इसमें और कुछ लिखा हुआ नहीं है, आपको समझना है कि इसके बाद इस कहानी में क्या हुआ, आपको आगे बढ़ाना है, है ना। देखिए ये पेड़ पर चढ़ा हुआ है, ये चढ़ते समय का दृश्य है ना। और बच्चों ये देखिए, ये उतरते समय का दृश्य है, है ना। उतरना कोई आसान काम नहीं है, है ना। और इसके आगे बच्चों देखिए, अब चलिए थोड़ा सा हम लोग प्रश्नोत्तर भी देख लेते हैं। किसने किससे कहा?
बच्चों, यदि आपको पढ़ना आता है तब भी, नहीं पढ़ना आता है तब भी, इसको आप लोग बच्चों ध्यान से सुनिए, है ना? अच्छा लगेगा आपको और फिर आप उसको धीरे धीरे समझने लगेंगे, पढ़ने भी लगेंगे, आपको रोचक भी लगने लगेगा, है ना? तो चलिए, इसमें क्या दिया हुआ है, किसने किससे कहा, माने कौन किससे बोला। एक नारियल कितने का, मतलब मतलब ऐसा कौन बोला, एक नारियल कितने का, किसने कहा? तो श्यामू, वहां आपको लिख देना है श्यामू। श्यामू ने कहा लिखिएगा या सिर्फ श्यामू लिख दीजिएगा। फिर दूसरा में लिखा हुआ किससे, माने किससे कहा, तो किससे में हो जाएगा दुकानदार से, है ना? श्यामू किससे बोला? दुकानदार से बोला। अब आगे देखिए, ख नंबर में लिखा है आगे मिलेंगे, आगे मिलेंगे। अभी अभी कहानी में बताया ना बच्चों मैंने, आगे मिलेंगे किसने कहा और किससे कहा? बच्चों आप ही लोग बताइए ना। हाँ बताइए। हाँ ठीक बोल रहे हैं, ऐसा दुकानदार ने कहा। और किससे कहा? हाँ ठीक ठीक ठीक, आप एकदम सही बोल रहे हैं। इसका जवाब होगा श्यामू से कहा। वेरी गुड वेरी गुड बच्चों, आप लोग समझ रहे हैं कहानी को, वाह वेरी गुड। आगे देखिए, मुझे बचाओ मुझे बचाओ, बचाने वाले को सौ रुपया दूंगा। किसने कहा? फिर वही बात, हाँ ठीक ठीक ठीक, आप सही बोल रहे हैं बच्चों। ऐसा श्यामू ने कहा, मुझे बचाओ मुझे बचाओ, बचाने वाले को सौ रुपया दूंगा। और किससे कहा? देखिए किससे तो किसी एक व्यक्ति से तो नहीं कहा, वहां जो भी होंगे जिसने भी सुना होगा उनसे कहा, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, सोचिए और लिखिए। कुछ चीज़ें हमें पेड़ पौधों या फसलों से मिलती है, उन्हें हम बाजार से भी खरीद सकते हैं। ऐसी कुछ चीज़ों के नाम लिखिए। बच्चों हम लोग गांव में रहने वाले लोग हैं, ज़्यादातर लोग चीज़ें हम लोगों को गांव में मिल जाती है, लेकिन कभी-कभी हम लोग उसको शहर से भी खरीदते हैं, है ना। तो कौन-कौन चीज़ें ऐसी है जो पेड़ पौधों से या फसलों से मिल जाती? बच्चों जैसे कि आप लिखिए यहाँ पे पपीता, आप लिखिए आम। पपीता होता है ना हम लोगों के यहाँ, है कि नहीं है? हम लोग हम लोग के बागान में है ना पपीता? बिल्कुल है। आम भी है, केला भी है। वेरी गुड वेरी गुड। तो इसी तरह से आपको जो जो समझ में आएगा उसको लिख दीजिएगा, है ना। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं।
अरे वाह बच्चों, देखो कितना बढ़िया चीज यहाँ दिया हुआ है, उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखिए। उल्टे अर्थ वाले शब्द मतलब आपको उलट देना है। जैसे एक नंबर में लिखा हुआ है चढ़ना, चढ़ना का उल्टा भी लिखा हुआ है उतरना। अब उसके आगे देखिए लिखा हुआ है दिन, आप बोलिए वहां पे रात। उसके आगे लिखा हुआ है आगे, आप कर दीजिए पीछे, ठीक है ना। वहां लिखा हुआ है वहां, तो आप कर दीजिए यहाँ। वाह, आप लोग तो बहुत समझदार हैं बच्चों, फटाफट उत्तर भी बता रहे हैं। पास क्या होगा बताइए, क्या होगा बोलिए? हाँ, दूर होगा, पास का दूर। लेना, बिल्कुल सही, देना, लेना का देना। तो इसी तरह से चलिए और क्या सवाल है भाई आगे बच्चों देखिए सवाल है, देखिए जिसको पढ़ना आता है बच्चों उसके लिए भी, जिसको नहीं अब तक पढ़ना आता है उसके लिए भी। आप लोग ध्यान से सुनिए बच्चों, अच्छा लगेगा, आप पढ़ने भी लगेंगे धीरे धीरे, है ना। देखिए, आपके विचार से श्यामू को किससे नारियल खरीदना चाहिए था, आप ऐसा क्यों सोचते हैं? बच्चों इसका जवाब मैं आप लोगों पे छोड़ देता हूँ, है ना। पेड़ पे तो नहीं चढ़ना चाहिए था और फ्री वाला नहीं लेना चाहिए था, मुझे जहाँ तक लगता है, है ना। मेरे जैसा व्यक्ति तो एक ही ले लेता, एक रुपये का एक और चला आता। कुछ लोग हो सकता है दो तक जाते, कुछ लोग चार तक जाते, आठ तक जाते, इतना तो बेसब्र कोई नहीं होता, है ना। ये बहुत गलत बात है, पेड़ पे चढ़ गया फ्री में लेने के लिए, बताइए तो खराब बात है ना बच्चों, ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ठीक है बच्चों, यहीं यहीं पे मैं समाप्त करता हूँ, है ना।